दिन 11 जुलाई 2019 वक्त रात के 11 बच कर 69 मिनट लोग सभाध्यक्ष ने कारिवाई की स्तमापती का एलान किया ज्यादा से ज्यादा सांसद अपनी बात रख पाए पहली बार आए सांसदों को भी मौका मिला ऐसे लम्हें भारती राजनीती में कम ही आये हैं जब देश के प्रतिनिधियों ने आधी रात तक जनता के लिए काम किया हो लोग सभा का ये सत्र कई मायनों में इत्हास में दर्ज हो गया मोधी सरकार ने कामकाज के सारे रिकॉर्ड तोड़ दिये बीते 20 सालों में अगर तुलना करें तो इस सत्रमी लोग सभा का ये पहला सत्र अब तक का सबसे प्रोड़क्टिव सत्र साबित हुआ है यानि इस सत्र में सबसे ज्यादा काम हुआ है इतना ही नहीं मोधी सरकार इसी सत्र को अभी और बैटकों के लिए बढ़ाने पर भी विचार कर रही है ताकि लटके हुए सभी विधे जल से जल पास हो पाए और अलग से मौनसोन सत्र बुलाने की जरूरत ही ना पड़े PRC के आकणे देखें तो इस बार 16 जुलाई तक लोग सभा की प्रोडक्टिविटी 128 प्रतिशत रही है जो की बीते 20 सालों में सबसे ज्यादा है इसके बाद दूसरे नंबर पर भी मोदी सरकार का 2016 का बजट सत्र है उस वक्त की प्रोडक्टिविटी 125 प्रतिशत रही थी ऐसे ही इसी सत्र में 11 जुलाई का दिन लोग सभा का सबसे ज्यादा प्रोडक्टिविटी वाला दिन रहा अब तक इस सत्र में 8 बिल पारित हुए मोदी सरकार ने अपने दूसरे कारेकाल की शुरुआत में ही ये साफ कर दिया है कि आने वाले 5 साल कैसे रहने वाले हैं